लक्षमन जी भगवान को इतने प्रिय हैं कि बालमीग जी कहते हैं जैसे व्यक्ति को अपना प्राण प्रिय होता है प्राण से ज़्यादा किसी को कुछ प्रिय नहीं होता प्राण सबसे ज़्यादा प्रिय है हर व्यक्ति को अपना प्राण प्रिय है अब प्राण के बाद अ प्राण प्रिय होता है तो उसको भी लोग यही कहते हैं भाई आप तो हमारे प्राण प्रिय हो प्राण के समान हम आप से प्रेम करते हैं प्राण प्रिय हो प्राण का ही उदाहरन दिया जाता है प्राण के समान प्रिय हो और बड़ी विडब्मना है संसार के प्राणी एक दूसरे को यही कहते फिरते हैं अरे भाई तुम तो हमको बहुत प्रिय हो प्राण के समान प्रिय हो और उसे छोड़े दूसरे से मिले तो उसको भी यही कहते तुम भी मुझको प्राण के समान प्रिय हो प्राण के समान अत्यंत प्रिय होना यह साधारन बात नहीं कहना सरल है प्राण प्रिय प्राण प्रिय प्राण के समान प्रिय लेकिन यहाँ पर लक्ष्मन जी के लिए जो कहा यह परम सत्य है लक्ष्मन जी भगवान स्री राम के बाहरी प्रान है एक प्रान राम जी के अपने विक्रह में है और दूसरा राम जी का प्रान कौन है बोले लक्ष्मन जी झाल झाल